नमस्कार मैं जहांगीर आलम आप देखने कॉल्ट फिल्मीरर हर पल आपके साथ आज यहां पर किस चीज का एक्जाम है बच्चियों का कितने दिनों से कोर्स जो है कर रही थी कितनी बच्चियां यहां पर भाट ली है कि 41 इसके लावा और और यहां पर किसी तरह का कॉर्स तरह का कॉर्स यहां पर कितने वर्सों से कराए जा रहा है किस तरह से इन लोगों देना पड़ता है निए पारट पार्ट को देती है यह जो क्लास है 15-20-20 का कोर्स है लेकिए आपका परीचर पर नाम सुक्ताना वेगा नाम क्यामत्तुराश्ट तरह को चिंट है आज यहां पर किस ले आई हैं? हम एक्जम लेने तक रहा हैं किस चीज कर एक्जम है? जूटिशन का एक्जम लेने हम इहां आई हैं रोजसन का ब्रांच चला भी है हैं मिठानी में आप आया टीचर बन के घिदी का एक्जम लेने कप परीचे पुगत? मेरा नाम है बालानी मुकत चीज इस सिंटर चला टीच कोफ़ना सिंटर प्यूटिशन के इस जी सारा पुछ मेरे पास होता है और यहां इक्जम के लेने आता है क्यों है? जी मेरा नाम जैन्तिदासर अब अभी क्या कर रहा है? जी मैं अभी आन्टी के पास है प्यूटिशन सीखे अभी अपना पालर के खोल चुकी हूँ अच्छा कहां पर सीखे दे आता है? जी यही पर न्यामतपूर रोशन एडुकेशन कब से सीख रहे था? मेरा छे म्याना का कोर्स था बस छे म्याना सीख रहे है कम्प्लीट हुआ कोर्स था हाँ जी आज कम्प्लीट हुआ एग्जाम तो यहां पर परसेशन कैसा दिया जाता है? बहुत ही अच्छा जी पालर की है आप? कहां पर? यह जो न्यामतपूर जो सितरांपूर रोड है इस्ट्रेशन रोड वही पर जी यहां पर जो अंटी सिखाती है उनके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? हाँ जी आंटी सब कोई का इंस्पेरेशन है मेरा तो आइडल है और बहुत ही अच्छी सरीके से सब कोई को सिखाती है डाउटलेस कोई बात नहीं हो सकता आप तो युवा है और जो आपके उमर के जो युवा लड़किया है जो निरास हो चुकी है जो लगता है कि नहीं सब कोई आप कुछ नहीं हो सकता है तो उसको सो निर्वर बनने के लिए आप क्या एक संदज दिना चाहेंगे जी मैं बोलना चाहूंगी दो भी यह इनिरास मत होई है कि जिंद्धे में बहुत अधार चड़ाबाते रहते हैं मेरा भी घर में उतना हम मेदिल क्लास घड़की एक लड़की तो मेरा भी उतना यह नहीं था मतलब बने नहीं था मापोबबव भी उतना नहीं दे सकते तो मैं भी अपना ट्यूशन पढ़ा के फिर जो आंटी से सीखी हूं किसी का मतलब बीटिशन का जो भी जितना हो फेशल वगेरा आई ग्रो जितना भी जो भी करके मैं अपना ही पैसा से आंटी के पास से बीटिशन सीखी तो मैं हर लड़की को खेहना चाहूंगे कि स्वा न जो कर सकते हों तो इसमें आपको हतास हो रही वाली कोई बात नहीं है बस माबाबा क। इतना सपोर्ट मिला कि अपने बेटी ओगर से निकलने निए रहते हैं भरोसा करना चाहिए बेटी लोग कुछ अगर कर रही है तो भरोसा करना चाहिए क्योंकि एक एज होता है कि पीन एज़र साय तो मतलब थोड़ा उस एज में थोड़ा कुछ खराब हो सकता है लेकिन उसके बात का एज जो है वो थोड़ा इंडिपेंडेट या क्या बोले मैच्वेड एज होता है तो माबबाबा लोग को हम वही बनला चाहेंगे कि महरसा अब थोड़ा टाइम दीजे वो लड़की आपका जो है वो एक दन एक दिन कुछ करेगी तो आपको टाइम देना होगा आप टाइम दीजे आपका लड़की कुछ करेगी जैसे आज मेरा भी गवर में पावंदी था बहुत जब हम कॉलेज में पढ़ते थे लेकिन अभी खुड़। और तो पमस्तुछे जैकमिन कौक टि को लड़की जैसे ताहिए मेर में पाव तोसे रवी का का कहे क्रहिके को कुछा है